मित्रों, ओम नमः शिवाय। मैं हूं आपके साथ रघुनाथ प्रसाद शास्त्री। प्रतिदिन की तरह लेकर आया हूं आज का राशिफल और पंचांग जो चंद्र राशि पर आधारित है। जानते हैं आज का राशिफल और पंचांग।
दोस्तों, जयशंकर की, मैं हूं आपके साथ रघुनाथ प्रसाद शास्त्री। जानते हैं आज का पंचांग और राशिफल। आपने अभी तक यदि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, आइकन बेल दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे प्रत्येक जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। जैसे कि प्रत्येक पर्व का आर्टिकल, प्रत्येक दिन का राशिफल और नई ताजी खबरें। सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। आज बृहस्पतिवार तेईस दिसंबर 2021 है। विक्रम संवत बीस सौ अठहत्तर, शक संवत उन्नीस सौ तिरालीस पर्व, पौष कृष्ण पक्ष चतुर्थी तिथि है, जो शाम को छह बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगी। तत्पश्चात पंचमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। सूर्योदय प्रातः सात बजकर ग्यारह मिनट पर होगा। सूर्यास्त शाम को पाँच बजकर तीस मिनट पर होगा। आश्लेषा नक्षत्र है जो रात्रि दो बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। तत्पश्चात मघा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। वैघृति योग है जो दिन के बारह बजकर बारह मिनट तक रहेगा। तत्पश्चात विषकुंभ योग प्रारंभ हो जाएगा। सूर्य धनु राशि में विराजमान रहेंगे, चंद्रमा कर्क राशि में विराजमान रहेंगे। अशुभ समय राहु काल है, दिन के एक बजकर अड़तीस मिनट से दो बजकर पचपन मिनट तक। इस समय कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ करेंगे वह सफल नहीं हो सकता है, इसलिए इस समय को टालें, शुभ समय का इंतजार करें। हट बस यदि कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ करेंगे आपके कार्य में दिक्कतें और कठिनाइयाँ आएंगी। हो सकता है आपका कार्य सफल ना हो, इसलिए इस समय को टालें, शुभ समय का इंतजार करें। आज का शुभ समय अभिजीत मुहूर्त है दिन के बारह बजे से और बारह बजकर इकतालीस मिनट तक। इस समय कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ करेंगे वह निर्विघ्न संपन्न होगा। जानते हैं आज का संपूर्ण राशिफल। सबसे पहले जानते हैं प्रथम राशि मेष राशि के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है।
कार्तिकेय जी कहते हैं कि आज आपका मन बहुत राहत महसूस करेगा। पड़ोसियों और भाई बहनों के साथ अधिक मेल मिलाप रहेगा। घर में मित्रों और स्नेहियों का आगमन आनंददायी बन सकता है। जानते हैं अगली राशि वृषभ राशि के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला। आज क्रोध और हताशा की भावना आपके मन पर छाई रह सकती है। निजी भावनात्मक मामलों पर कोई आपसे राय भी मांग सकता है। नए विचार भी आपके दिमाग में आ सकते हैं। कोई नया प्रेम संबंध भी शुरू हो सकता है। जानते हैं अगली राशि मिथुन राशि की जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज परिवार में खुशी और आनंद का माहौल रहेगा। नौकरी धंधे में आपको लाभ के समाचार मिलेंगे। दूसरे आपको गुमराह करने की कोशिश कर सकते हैं। उनकी गलत बातों में ना आए और कोई भी गलत काम करने से मना कर दें। जानते हैं अगली राशि कर्क राशि के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला। आज घर की साज सजावट पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत रखेंगे। नए घरेलू सामान खरीदने की संभावना है। अगर आप बेरोजगार हैं तो आज आपको मन के अनुसार नई नौकरी मिल सकती है। माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर रहेगी। जानते हैं अगली राशि सिंह राशि की जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज शिव जी के आशीर्वाद से आपके प्रत्येक कार्य में उत्साह और उमंग छलकता हुआ प्रतीत होगा। अचानक धन की प्राप्ति हो सकती है, कोई विशेष लाभ हो सकता है। अपने क्रोध पर पूरी तरह से नियंत्रण रखें। जानते हैं अगली राशि कन्या राशि की जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज खट्टे मीठे अनुभव वाला दिन रहेगा। आप मन की बात मन में ही रखेंगे। एकांत में बैठने की इच्छा रहेगी। अपने काम से पीछे ना हटें। पैसे कमाने के कुछ नए और अच्छे मौके भी मिल सकते हैं। जानते हैं अगली राशि तुला राशि की जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज आपके काम को लेकर चर्चाएँ होंगी और जल्द ही इसका फल भी आपको मिल सकता है। घर या गाड़ी में निवेश या लोन लेने का आवेदन करने के लिए आज का दिन शुभ है। जानते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि की जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज निर्धारित काम में सफलता मिलेगी। नौकरी में साथ काम करने वालों से सहयोग मिलेगा। पैसों या रोजगार के संबंध में कोई खुशखबरी भी मिल सकती है। जानते हैं अगली राशि धनु राशि के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज भाग्य आपके साथ है। आपका व्यक्तित्व और क्षमताएं विकसित हो सकती हैं। प्रेमी के साथ संबंधों में सुधार होने के योग बन रहे हैं। आप किसी को बिना काम में परेशान न करें और किसी काम में अति भी न करें। जानते हैं अगली राशि मकर राशि के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज अधिकारियों और बुजुर्गों से बातचीत में आपको खास तौर से सावधान रहना होगा। क्रोध पर संयम रखें। अनुमान के आधार पर कोई भी बड़ा काम करने से बिल्कुल बचें। जानते हैं अगली राशि कुंभ राशि के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज वाद विवाद में किसी की नाराजगी झेलनी पड़ सकती है। स्वास्थ्य का ध्यान रखना पड़ेगा। नौकरी और धंधे के क्षेत्र में अवरोध आने से निर्धारित कार्य पूरे होने में दिक्कत आ जाएगी। अचानक धन की प्राप्ति के योग बन सकते हैं। जानते हैं अगली राशि यानी अंतिम राशि मीन राशि के जातकों का आज का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज आर्थिक सुरक्षा को लेकर थोड़ी चिंता में पड़ सकते हैं। नौकरी पेशा लोगों को दूसरे लोगों से सहयोग मिलने की संभावना है। सामाजिक सम्मान प्राप्त हो सकता है। नए आभूषण और कपड़े भी खरीद सकते हैं। दोस्तों, ज्योतिष परामर्श के लिए संपर्क करें रघुनाथ प्रसाद शास्त्री जी से चौरानवे तिरपन पाँच सौ पचपन एक सौ ग्यारह पर प्रत्येक दिन रात्रि दस बजे से बारह बजे तक निःशुल्क।